हेलो एब्रीवान वेलकम तो जैशी टेरट आज हम बात करेंगे कि आपका आने वाला मंथ दिसंबर कैसा जाएगा आपकी लाइफ में ओके पहला काट लेंगे ओके बहुत ही ज्यादा आप अपने वर्क पे एक पुजीशन के साथ एक मेच्चुरिटी के साथ अपने काम को हैंडल करते हो नजार आएंगे बैलंस करते हो नजार आएंगे और यहां तक मैं यह भी देख पा रही हूं इस एनरजी के साथ कि अब बहुत ही ज्यादा मेच्चुरिटी के साथ और कामनेंस के साथ अपने चीजों को हैंडल करेंग अपने वर्क पर फोकस रहेगा आपका सिर्फ काम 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 किसी चीज से अनसाटिसफेक्शन जिसको कहते हैं होने से आप उन्ची जों से कट आफ भी करने के कोशिश करेंगे कुछ लोग यहां पर कुछ लोगों को किसी चीज से हर्ट भी हो सकता है जिससे वो जगह से बाहर ज निकळ जाना चाहेंगे और सीच्युएशन से कुछ लोगों को ये रिलाईज हो सकता है कि मैं अभी इस चीज के लिए प्रिपयर नहीं है तो वो भी उस चीज से वहां से निकल जाएंगे अगैन कुछ लोगों को monetary benefits हो सकते हैं अपनी life में कुछ लोगों को बहुत ही जादा positive results मिल सकते हैं अपने workplace पर कुछ लोग यहाँ पर थोड़ा सा imbalance नज़र आ रहे हैं अपने चीजों को लेकर बहुत जादा लापरवाही careless होते हुए नज़र आ रहे हैं आने वाले month December में तो आप लोगों को थोड़ा सा careful होकर चलने की ज़रूवत है लापरवाही की ज़रूवत तो बिल्कुल भी नहीं है sorry कुछ लोग तो चीजों को balance करते हुए नज़र आ रहे हैं कुछ लोग balance करेंगे और कुछ लोग दो situation में जगल करते हुए नज़र आ रहे हैं balance नहीं बैठा पा रहे हैं तो उन चीजों को कैसे balance करना है उस चीज पे भी वो विचार करते हुए नज़र आ रहे हैं क्योंकि काफी ज़्यादा परिशान भी हो सकते हैं balance करने के चक्कर में कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा positive हैं अपने decisions को बहुत ही ज़्यादा gracefully लेकर चल रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा खुश खुश रहेंगे उनके साथ कुछ लोग के साथ तो सब कुछ अच्छा ही अच्छा होने वाला कुछ लोग judgment किसी चीज का अगर आप वेट कर रहे हैं काफ़ी टाइम से और उस चीज का आपको result मिलेगा इस मन्त में बहुत ही ज़्यादा positive energies हैं यहाँ पर तो होफुल रहे हैं सब अच्छा ही होगा एक काड में और ले लेती हूं कुछ लोग यहाँ पर हील करते हुए नजर आ रहे हैं खुद को किसी चीज की situation में अगर आप बहुत जादा टैंसनाइज हैं काफी टाइम से तो उस चीज में आप थोड़ा सा आपको rest करने की ज़रूरत है यहाँ पर rest करें माइंड को open करें देखिए अपने आसपास चीजी क्या हो रही है दन आप उस चीज पर work करना स्टाट करें सो हुप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और जितना जिससे resonate करें उतना ही लें क्योंकि यह कलेक्टिव रीडिंग है जर्नल रीडिंग है जर्नल र को सब्सक्राइब करें मेरे वीडियो को लाइक करें थेंक्यू सो मच